आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ढाबा स्टाइल मसाला चिकन, जिसमें हम कम तेल और कम मसाले डालेंगे और कम समय में बना करके रेडी करेंगे और इतना जूसी बिना पानी के बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर ना करते हुए चलते हैं बनाने। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो हमारे अभी नए फ्रेंड आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह का एक चॉपर लिया है, आप चाहें तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं। इसमें मैंने दो इंच अदरक के टुकड़े लिए हैं, आठ से दस लहसुन, और यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं और इसको हम चॉप कर लेंगे। हमें बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, इसको मोटा मोटा चॉप करना है। तो हम इसको चॉप कर लेते हैं। तो देखिए इसको हमने चॉप कर लिया है। तो देखिए हमने ज़्यादा बारीक नहीं किया, मोटा रखा है प्याज को। और इसमें हम चार टमाटर डालेंगे और ये वन के जी चिकन है। तो इसको मैंने धो करके क्लीन करके लिया है। तो चलते हैं अब गैस के पास। तो यहाँ पे देखिए हमने ज़्यादा ऑयल नहीं लिया है। इसमें हम वन टीस्पून जीरा डालेंगे, दो लाल मिर्च सूखी, दो तेज़पत्ता और इसे थोड़े से चटकने देंगे। इसमें हम मसाले कम यूज कर रहे हैं। आप लोग देखे होंगे जब हम ढाबे या रेस्टोरेंट में जाते हैं तो मसाला चिकन ऑर्डर करते हैं तो वो 10 से 15 मिनट में रेडी करके ला देते हैं। तो इसी तरह से बनाते हैं। तो देखिए जीरा और मिर्च तेज़पत्ता रेडी हो गया है। तो अब इसमें हम चॉप किया हुआ प्याज, अदरक और लहसुन डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा मोटा और दरदरा डाल रही हूँ। इसमें मैं पेस्ट इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो इसको हम भून लेंगे। इसे हम ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, इसको हल्का सा रोस्ट करना है। तो हम इसको दो से तीन मिनट भून लेते हैं। इसे हम ढक करके दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक होने देते हैं। तो देखिए दो मिनट हो गया है और प्याज भी हमारा सॉफ्ट हो गया है। देखिए तो हम इसको चला लेते हैं अच्छे से।
तो देखिए इसको हमने चला लिया है तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो इसमें मैं हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। ये ऑप्शनल है। अगर आपको नहीं पसंद है कश्मीरी लाल मिर्च तो मत डालिए। हाफ़ टी स्पून मैंने जीरा पाउडर डाला है। यहाँ पे हम ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं कर रहे हैं। और अब इसमें हम टमाटर चॉप किया हुआ जो हमने चार टमाटर लिया था उसे डाल दिया। तो हम इसे मसाला भूनते वक्त ही टमाटर को डालेंगे क्योंकि ज़्यादा पानी छोड़ता है। तो देखिए, अब इसमें हम नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और इसको चला लेंगे एक बार और इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। तो देखिए दो मिनट हो गया है। तो टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो गया है। हमने ढक करके दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे टमाटर को कुक होने दिया था। और अब यहाँ पे हम चिकन को डाल देंगे। तो देखिए, अब इसको हम चला लेंगे ताकि मसाला हमारा नीचे पकड़े ना। तो देखिए, हमने चला लिया है अच्छे से। अब यहाँ पे हम डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हम बाद में डाल रहे हैं। धनिया पाउडर पहले डालने से थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाता है, कालापन हो जाता है तो इसीलिए धनिए को लास्ट में डालिए। तो देखिए इसको हम बराबर अच्छे से चला लेंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। इसमें हमने टमाटर डाले हैं तो ये पानी अपने आप ही छोड़ेगा और उसी में चिकन हमारा अच्छे से कुक हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और इसको हम एक बार फिर से चला लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। तो देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसे हम ढक करके पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तो देखिए पाँच मिनट के बाद हमने ढक्कन को हटा दिया और देखिए कितना अच्छा कलर आया है और इसमें हमने पानी बिल्कुल ऐड नहीं किया है। जो हमारा टमाटर था उसी से पानी छोड़ा है। देखिए तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। टमाटर जो था उसने ही अपना पानी इतना अच्छा रिलीज़ किया है कि उसी से हमारा चिकन कुक हो गया है और इतना जूसी बना है देखिए।
और चेक कर लेते हैं चिकन को कि देखिए चिकन भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो देखिए कुछ मिनटों में हमारा चिकन रेडी है। अब इसमें हम और अब इसमें हम धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और अब इसको हम चला लेंगे, मिक्स कर देंगे और फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। तो हमारा चिकन रेडी है। तो चलिए अब हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा चिकन रेडी है खाने के लिए। तो आ जाइए आप सब लोग, देखिए कितना जूसी बना है। इस तरह से कुछ मिनटों में आप लोग भी बना करके रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा रेसिपी? और इतने कम समय में हमने चिकन बना करके रेडी कर लिया। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग के लिए हेल्पफुल हो मेरी रेसिपी। तो अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो देखते रहिए krishna ki rasoi। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।